Hello friends, अगर आप भी WhatsApp पे किसी अधर परसन से चैट करते हैं या WhatsApp पे ज़्यादा टैम बिताते हैं आज की इस वीडियो में WhatsApp के 5 ऐसे ट्रीक बताने वाले हैं जो आपके काम को काफी आसान बनाने वाले हैं आपके लगता होगा चैट हाइड कैसे करें या लास्ट सीन को हाइड कैसे करें इस तरह का कोई ट्रीक होगा लेकिन यहाँ पर बता दे कि यह सब ओल्ड वर्जन होगी है यहाँ पर इस वीडियो में जो भी हम ट्रीक बताने वाले हैं वो ले टेस्ट अप टुडेट है वाटसप का जो आपको ये ट्रीक के बारे में पता नहीं होगा और आपके साथ भी को ये ट्रीक नहीं किया होगा जैसे एक ट्रीक का एक्जामपल दे देते हैं जैसे चार वाटसप में आगे हैं आने कवाद किसी रैंडम चैट में यहाँ चले आते हैं च इसी को mix करके यहाँ पे आपका बहुत सारा ऊपर sticker आ जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप दोनों feeling को एक साथ यहाँ पे share कर सकते हैं, जैसे इस पे click करेंगे, यहाँ पे जो इस तरह से chat में send हो जाएगा, जो यह trick भी बहुत सारी user को पता नहीं होगा, तो अ जब आप उस पे click करके रखेंगे, तो उपर आपको lock करके भी यहाँ पे option आगा, जैसे आप इस तरह से lock पे जाकर छोड़ देंगे, तो आप जितने time तक चाहे उतने time तक आप अपने video को record कर सकते हैं, इसके बाद आप असानी से long video को record करके भेज सकते हैं, अब यहाँ पे देते थे, तो अगली user जैसी यह photo को scene करता था, उसके बाद यह photo दोबारा देखने का उनको मोकान नहीं मिलता था, लेकिन अब आप अपने voice को भी इस तरह से send कर सकते हैं, इसके बाद जो भी आप यह recording में बोलेंगे, उसके बाद किसी को send करेंगे, तो यह recording है जो एक बार अब यहाँ पर चौथा जो हमने थोरे देर पहले बता हैं, कि आप अपने पुराना से पुराना number और photo को recover कर सकते हैं, उसको करने के लिए अपने WhatsApp के उपर 3D. का जो option है, इस पर आपको क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको account का उपर option मिलेगा, इस पर click करना है, इ जैसा आप क्लिक करेंगे, तो आपका जो request है, जो WhatsApp टीम के पास चला गया, तो अब यहाँ पर जो आपको time यहाँ पर दिया गया, कि 15 मार्च 2024 मतलब कि यहाँ पर आपको 3 दिन वाद यहाँ पर एक download का option आजागा, जैसे उसका भी हम interface बता दते हैं, यहाँ पर हम दूसरे व अपने phone में Play Store को open करना है, और यहाँ पर आपको type करना है, जीफ फाइल है, इस तरह से अपने search बार में जीफ फाइल या जीफ फाइल reader यहाँ पर type करना है, इसको बाद सर्च करना है, और जैसा आप सर्च करेंगे, वैसे यहाँ पर आपको बहुस सरा application देखने को मिलेगा उसके बाद इस पर क्लिक करके आप अपने पुराना से पुराना number और chat को असानी से देख सकते, लेकिन यहाँ पर बताते कि जो user पहले से backup को download करके रखे होंगे, या email को add किये होंगे, उन्ही user को delete number या delete chat यहाँ पर देखने को मिलेगा, तो अगर आपको WhatsApp में इस तरह से process क पर देखने को नहीं मिलता है, तो आप मेरा Instagram पर DM कर सकते हैं, उसका भी हम एक process बता देंगे, तो अब यहाँ पर हम पच्चमा trick की और चलते हैं, मान लिजए कि आप जब से आप अपने WhatsApp को create किये हैं, उस वक्त से आपको जितना जो यहाँ पर message आया है, तो कभी कभी क्या ह आते हैं, कि अभी तक के मेरे WhatsApp में कितने message को हमने scene करके नहीं डखे हैं, तो इसको आप एक process करके आप पता कर सकते हैं, simple's आपने WhatsApp का उपर जे search bar का option है, इस पर click करना है, यहाँ पर आपको unread करके option मिल जागा, simple's आपको इस पर click करना है, जैसे आपका जितना जो यहाँ पर लिंक बला option पर click करना है, जैसे आप लिंक बला option पर click करेंगे, तो अभी तक कि आपको जितना भी user कोई भी link को भेजा होगा, वो है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर भी WhatsApp के new update में बहुत सारे option को add किया गया है, तो आपको यह सारे trick समझ में आ गय होगा, उमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आ होगा, इसी तरह से informative वीडियो के लिए मारे चनल यार पीटे को subscribe करें मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो